जोशिमट के वर्तमान हालातों को देखते हुए आज कॉंग्रेस के सभी नेता जोशिमट पहुंचे हुए हैं अलगलग छेत्रों का निरक्षन उन्होंने किया है किस तरह के किस्तिती हैं जानने की कोशिस करेंगे हमारे साथ में प्रदेश प्रभारी हैं देवेंदर करन मारे साथ मानियंब परदेश इद्यic करन मैरा जी सान्य विधायक हमारे राइंदर बंदारी जी पूर्वध्यक्स हमारे गणेश गोध्याल जी ईलपी हमारे यश्पालारे जी हम सभी सुबह से यहां पर दोरा कर रहे हैं लोगों से जो पीडित हैं उनसे मिलने की कोशिश की है उनसे मिले हैं उनका दुख जानने की कोशिश की है लेकिन कहीं न कहीं जो एफर्ट्स सरकार के दोरा इस आपदा के दोरान किये जा रहे हैं वो रमस्ताओं की उत्राखंड में अन्प्लैंट डेवलिप्मेंट की जो बाड आई है उसके उपर अंकुष लगाने की जरुरत है अगर यह अंकुष नहीं लगेगा तो इस तरीके की आपदाए आज जो शिमत में हैं कल करन परियाग में जहां पर हम अभी जा रहे हैं वहां प उन्होंने चिंता जाहिर की थी तो हम यहां पोंचे हैं यहां की जो स्थिती है उस से हो हमने असेस किया है पूरी एक विस्तित रिपोर्ट हम भी बना रहे हैं इसके अलावा भी हमने एक्सपर्ट की कमेटी यहां पर बनाई है यहां जो लोग हैं उनकी यता संभव मदद क करने की कोशिश हमारे विधायक जी के नितित में पूरी कॉंग्रेस कमेटी का कोशिश है कि जो यहां से पीडित है जिसको यहां से विस्थापित होना पड़ रहा है उसको क्या मदद कर सकते हैं किस तरीके से उसको एक उचित स्थान दिलवाने का काम कर सकते हैं लेकिन जिस कैसे यह सरकार बिहेव कर रही है पहले 5000 का मुआवजा अनाउंस करना उसके पस्चात जब प्रेशर बढ़ा परदेश कॉंग्रेस कमेटी ने मुख्यमंत्री का घेराव किया तो उसके पस्चात इनकी नीन जागी डेड़ लाग रुपे अनाउंस किया है बहुत से परिवारो जल्दी से जल्दी होना चाहिए और इसके कारण भी हमें जानने की बहुत सक्थ जरूरत है नहीं तो आज जोशी मट मैंने कहा कल करन परियाग और नैनीताल सभी इसकी जज़्द में है अगर जिस तरीके का कारवाई यहां के जो साइंटिस्ट जो मुझे मालू हुआ आए हैं और जिस तरीके के फैसले वो ले रहे हैं कि एक मकान को लाल निशान लगा दिया एक को पीला कर दिया एक को हरा कर दिया यह नहीं देख रहे हैं कि कोंचा मकान कहां पर है लेमेंस के नजरों से सिर्फ देखकर और उसकी इस्रेस्मेंट करना यह ठीक नहीं है एक सवाल करन जी से भी है सर जितने प्रभावित परिवार है वो एंटीपीसी को जिम्मेदार मान रहे हैं आप क्या मानते हैं कि किस तरीके से ये परिष्टिती उत्पन हो गई जोशिमट देखे दो हजार एकिस में साथ फरवरी को जो रिहाणी में जो एंटीपीसी की टनल में फ्लरड आया था उसमें कई लोग खतात हुए थे मशीन वहीं बंद रही और फ्लरड जब होदा जो पानी है उसका प्रैसर हर कोई जानता है उसको जहां कच्छी मिटी कच्छा पत्थर मिला हूँ वहां से उसने फारते वे जेपी के नीचे से वो पानी निकला और कई हफ्तों तक वो पानी हजार एलपीम से ज़्यादा था और जब मैं पिसली विजिट में आया था तबी भी वो दोसो ड़ाइसो एलपीम था मैं और आधनी विदायक जी वहां गए थे और उस मैं इसमें लापरवाही भी मानता हूँ मैं इसमें जो कॉर्परेट्स हैं उनके आगे सरकार का जुकना भी देख रहा हूँ क्योंकि लगातार अलग-अलग बयान हो रहे है आजयबठ जी कहते हैं अभी जी रिपोर्ट आईगी तब मैं सही बात कह सकता हूं मुखी मंत्री उसी दिन कहते हैं कि साब NTPC को कोई गलती नहीं है एक तरफ कहते हैं कि साब हमने काम रोग दे और आप के ही किसी साथी ने दस तारिक की रात को दो वज़े एक वीडियो जारी किया था कि NTPC की टरनल में काम चल रहा है तो आखिर यह क्या मजाग है पूरा एक संस्कृती क को समेटा हुआ यह राज यह शहर है जिसमें आदिगुरु संकराचारी जी का की गदी हमारे नर्सिंग भगवान का घर बद्रिनाजी छे मेंने रहते हैं जो मतलब सरकार को संवेदन सील होना चाहे था जो नहीं है आज भी माताय बहने रोते वे बिलगते वे आ रही है जि के बाद बद्रिनाज जा जाता तो इसकी महत्ता को समझना चाहे आसी करोड़ से जादा हिंदूं को आस्ता का केंद रही है जो शीमठ है और ट्यूरिजम की लिहास से भी विश्व पटल पर इसका नाम है औली आपने देखाई उसकी भी जो रूप है वो भी खत्रे की जद कोई हालत है और धर्चुला में जहां से अभी तक खब रहा है और आधरनी देवेंद्यादाव जी को खटगे साब ने और राहूल गांदी जी ने भेजा इसलिए है कि वो हमारे साथ यहां की अनक छेत्रों की विजट भी करेंगे और विश्व रिबूट बनागे हम आई क संकट है सरकार किस तरीके से उनके लिए करें आप विपक्स में सभी नेता यहां पर पहुंचे हैं किस तरीके से आप सरकार को चेताएंगे हम लोग जो भी प्रेशर है क्रेट करेंगे कि यहां के लोगों की और यहां की संगर समीती का की जो डिमांड है कि वन टाइम सेटल हमको टीरी डैम के विस्ताफीतूं की तरह रिसी केज और दहरादून इत्यादी शेत्रूं में कहीं बसाया जाना चाहिए ताकि वो शुरक्सित रह सके जहां भी पानी की वेवस्ता नहीं है जमीन प्रॉपर है या नहीं क्योंकि वो तो बाद में पता चले कितना लोड काल की सुईदा हो वहाँ इनको बसाया जाना चाहिए कॉंग्रेस के सभी नेता आज जोशिमट में पहुंचे हुए हैं और जिस तरीके के हाला तभी जोशिमट में बने हुए हैं साब तोर पर विपक्ष के नेताव का कहना है कि सरकार को तबाम आपदा प्रभावित गंगा जोशिमट एबी पी गंगा खबर आपकी जवाब की